अगर आप पढ़ाई में अच्छे नहीं हो तो ये वीडियो आपके लिए है बच्चों। बहुत सारी ऐसी चीज़ें मैं आपको बताऊँगी जो आप कर सकते हो 10th और 12th के बाद। चाहे आप 10th पास आउट हो या 12th पास आउट हो, दोनों के लिए ये वीडियो है। अगर आपको लगता है आप पढ़ाई में अच्छे नहीं हो और कितनी भी कोशिश कर रहे हो अच्छे नहीं हो पा रहे हो, तो मैं आपको ऐसे ऐसे कैरियर गाइडेंस दूँगी, ऐसे ऐसे सजेशन दूँगी जिसमें आप पढ़ाई में अच्छे नहीं भी हो तब भी बहुत अच्छा कर सकते हो, बहुत अच्छी खासी अपनी लाइफ बना सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि जो सिर्फ पढ़ता है वही एक अच्छे मुकाम पे पहुँच सकता है। हर किसी के अंदर कोई ना कोई स्किल होती है। मैं आपको पहचानना बताऊँगी। लोग कहते हैं अपनी स्किल पहचानो, अपनी स्किल पहचानो। मैं आपको बताऊँगी कैसे पहचानो, ठीक है? मैं कैसे पहचानो बताऊँगी और इस वीडियो को आप अंत तक देखो, आपको हर एक डाउट अपना क्लियर हो जाएगा कि आपको क्या करना चाहिए। इसके बाद आप अपनी लाइफ में स्टक फील नहीं होगे, अपने आप को गिरा हुआ महसूस नहीं करोगे कि मुझे पढ़ना नहीं आता तो हर जगह मैं लो फील करूँ। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो।
Hello everyone, welcome to Sparkup Classes. This is Suman Yadav.
काफ़ी बार मैंने ऐसा फील किया कि मुझे ऐसे लोगों के लिए वीडियो बनाना चाहिए जिनके लिए कोई नहीं बना रहा। फॉर एग्जाम्पल, पढ़ाई में जो लोग अच्छे नहीं हैं, ठीक है, उनके लिए बहुत कम लोग वीडियो बनाते हैं। जो पढ़ने में अच्छे हैं उनको तो बढ़िया बढ़िया गाइडेंस मिलती है कि ये नीट निकाल लो, आईआईटी निकाल लो, तुम नेस्ट का एग्ज़ाम दे लो, तुम आईआईटी का एग्ज़ाम दे लो, तुम आइजर में चले जाओ, तुम नाइजर में चले जाओ। मैंने ही बनाए हैं ये सारे वीडियोस, मैं ही खुद सजेशन देते रही हूँ बच्चों के कि इसमें चले जाओ। लेकिन उन बच्चों का क्या जो उस लेवल की पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं और अपने आप को बहुत उलझा हुआ महसूस कर रहे हैं कि हम क्या करें, किसमें कंपटीशन कम है, कहाँ जाएँ हम। तो मैं आपको वही रास्ता बताने वाली हूँ जो जहाँ पे आपको कंपटीशन जैसी कोई चीज़ देखने को नहीं मिलेगी। सच कहूँ तो कंपटीशन बड़ी गंदी चीज़ है, आपको एक मुकाम तक तो पहुँचाती है लेकिन कुछ लोगों के लिए बहुत गंदी चीज़ है। उन लोगों का क्या जो जिन्होंने शुरू से पढ़ाई नहीं किया और अब आके उनके ऊपर इतना बोझ कैसे डाला जा सकता है। मान लो आपने बचपन में गलती कर दी, बचपन से आपने पढ़ाई नहीं की ठीक से, तब आपको समझ नहीं थी और अब जब सारी चीज़ें इकट्ठा है तो आप चाह के भी कर नहीं पा रहे। तो ऐसे केस में आपको क्या करना चाहिए? ऐसे केस में मैं आपको प्रेशर नहीं दे सकती कि नहीं आप पढ़ो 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 और तब जाके निकालो। सब लोग आपको प्रेशर दे रहे हैं, मैं नहीं दूंगी। मैं आपको आसान रास्ता बताऊंगी जिसमें आप अच्छा खासा अपने कैरियर बना सकते हो। क्योंकि सपने देखना तो सबके मन में आता है ना कि हम भी लखपति करोड़पति बने, चाहे वो पढ़ रहा हो चाहे वो ना पढ़ रहा हो, सपना तो हर किसी का होता है। तो मैं आपको ऐसे कोर्स बताने वाली हूँ जो आपको कंपटीशन भी कम रहेगा और उसमें आप अपनी स्किल के बेस पे आगे जा सकते हो, लाखों तक भी कमा सकते हो, ठीक है। पहली बार मैं ऐसा वीडियो बना रही हूँ, सो आप लोग बताना अगर आपको अच्छा लगा या कुछ और आप ऐड करना चाहते हो तो आप ज़रूर कमेंट में बता देना मुझे, ठीक है। थोड़ा सा मैंने थीम इसलिए बनाया ताकि मैं आपको टच फील कर पाऊँ और आपको पता चले मैं आपको टच कर रही हूँ तब ये जाके वीडियो बना रही हूँ। ओके, चलो स्टार्ट करते हैं। देखो, सबसे पहली बात, अगर आप 10th पास आउट हो, ठीक है, 10th पास आउट हो, तो सब कहते हैं साइंस ले लो, मैथ्स या बायो कोई एक ले लो, पर या कॉमर्स ले लो, लोग ऐसा कहते हैं। पर बच्चों ये तीनों फील्ड में ना कंपटीशन इतना ज़्यादा है, आप फंस जाओगे आगे जाके। अगर आप ऐसा फील कर रहे हो, पढ़ने की लाख कोशिश करने के बाद भी आप अच्छा नहीं कर पा रहे हो, तो ये तीनों फील्ड में मत जाओ। ये तीनों फील्ड में आपको कंपटीशन मार डालेगा, समझ रहे हो। आप आर्ट्स के फील्ड में जाओ। आप सोचोगे आर्ट्स, मैम मम्मी पापा तो कहते हैं आर्ट्स में कोई है ही नहीं, कुछ फील्ड है ही नहीं, सारे लोग कहते हैं, सही कहते हैं, गलत नहीं कहते हैं। आर्ट्स में फील्ड बहुत कम हुआ करते थे पहले, अब आर्ट्स में बहुत ज़्यादा स्ट्रीम्स हैं। आर्ट्स से आप क्या-क्या चीज़ें कर सकते हो मैं आपको समझाऊंगी, और आप अपने मम्मी पापा को भी गिनवा सकते हो कि देखो आर्ट्स में ये ये चीज़ें मैं कर सकता हूँ। अगर वो पढ़ाई के बारे में कह रहे हैं तो वो चीज़ें आप गिनवा देना, ठीक है। और मैं आपको सेपरेटली बताऊंगी कि आप ये ये चीज़ें करो जिससे आपका कैरियर अच्छा हो सके, ठीक है। तो आप टेन, अ, 10th के बाद आर्ट्स चूज़ करो, या फिर आप 12th पास आउट कर चुके हो तो आप बीए वगैरह चूज़ करो, ठीक है। क्या करना है समझाती हूँ वन बाय वन। देखो आर्ट्स चूज़ करने से क्या होगा, आर्ट्स में कंपटीशन कम है, पहली बात। जब आपको ऐसा लगे कि मैं बहुत ज़्यादा किसी फील्ड में अच्छा नहीं हूँ तो ऐसे फील्ड में नहीं जाना चाहिए जहाँ बहुत कंपटीशन हो। मान लो मुझे ड्राइंग करना नहीं आती, मान लेते हैं एक पल के लिए मुझे ड्राइंग करना नहीं आती, तो मैं जाके आर्टिस्ट के बीच में नहीं बैठूंगी, मैं ऐसे लोगों के बीच में बैठूंगी जिनको हाँ सबको थोड़ी-थोड़ी कम आती है और उसमें मैं अच्छा करने की कोशिश करूंगी। अगर मैं सीधे जाके आर्टिस्ट लोगों के बीच में बैठ जाऊँ तो मुझे तो लगेगा मुझे कुछ नहीं आता, वहाँ मेरा मोराल टोटल डाउन हो जाएगा। तो सबसे पहले आपको अपना मोराल उठाना है, आपको फील करना है कि हाँ आप भी अच्छा कर सकते हो। ये आप करोगे आर्ट्स के फील्ड में जाके। आर्ट्स के फील्ड में आपको कंपटीशन कम मिलेगा as compare to science and commerce. Science commerce के बजाय आर्ट्स के फील्ड में आपको कंपटीशन कम मिलेगा। और आर्ट्स के फील्ड में ऐसा नहीं है आगे स्कोप नहीं है, मैं बहुत सारे स्कोप आपको बताऊंगी। देखो अगर मम्मी पापा को गिनवाना है या पेरेंट्स को गिनवाना है कि आर्ट्स से आप आगे क्या कर सकते हो तो बताती हूँ। आर्ट्स वाले बच्चे यूपीएससी कर सकते हैं, मैं नहीं कह रही हूँ आप करो, बस मैं गिनवाने की बात कर रही हूँ कि अगर कोई पूछे आर्ट्स क्यों कर रहे हो तो आप गिनवा सको कि हम ये ये चीज़ें कर सकते हैं आर्ट्स से, ठीक है। आप पहली बात यूपीएससी कर सकते हो, आप बीए एलएलबी कर सकते हो, वकील बन सकते हो। यूपीएससी से आप जानते हो ना आईएएस वगैरह बनते हैं। दूसरा आप, अ, बीए एलएलबी से वकील वगैरह बन सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट आप बीसीए कर सकते हो, कंप्यूटर का कोर्स है, बहुत अच्छा कोर्स होता है, बैचलर इन कंप्यूटर अकाउंटेंट, ठीक है, ये कोर्स कर सकते हो। बैचलर इन होटल मैनेजमेंट कर सकते हो, ये ट्वेल्थ वा-, 12th के बाद आपको करना होता है, लेकिन अभी आप 10th में आर्ट्स चूज कर रहे हो तो आपको अपने पेरेंट्स को या सबको बताना पड़ेगा ना कि मैं क्यों चूज कर रहा हूँ, क्या-क्या इसके स्कोप है, इसलिए मैं आपको गिनवा रही हूँ। आप जर्नलिज्म कर सकते हो। जर्नलिज्म मतलब होता है, आपने टीवी पे एंकर वगैरह को देखा होगा ना, जो न्यूज़ रिपोर्टिंग करते हैं। अगर आप बोलने में अच्छे हो, अगर आपको बोलने में हिचकिचाहट ज़्यादा नहीं होती है, आप किसी के सामने भी अच्छे से बोल लेते हो, तो आप ये वाला कोर्स कर सकते हो। काफ़ी इसमें, इसमें आप देखोगे कि एंकरों की जो तनख्वाह होती है ना, लाख दो लाख रुपए महीना होती है। इसमें कोई पढ़ने की स्किल आपको नहीं चाहिए, बस बोलने की स्किल चाहिए होती है, आपको बोलना अच्छा आना चाहिए, ठीक है। तो आप गिनवा सकते हो कि ये एक अच्छा कोर्स है।
फिर आप कह सकते हो कि BFA bachelor in fine arts, arts लोगों को ड्राइंग बनाना नहीं आता है, आपको अगर आता है तो इसमें जा सकते हो, बहुत अच्छा स्कोप है। तो ये सारी चीज़ें आप गिनवा सकते हो अप-, अपने पेरेंट्स को कि आर्ट्स से हम ये सारी फील्ड्स में जा सकते हैं। बहुत सारी गवर्नमेंट जॉब भी निकलती हैं जो आर्ट्स वाले बच्चों के लिए होती हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप गिनवा सकते हो अपने पेरेंट्स को, अपने, अ, जिसको भी गिनवाना चाहते हो, रिलेटिव्स को, कि हम आर्ट्स इसलिए चूज़ कर रहे हैं क्योंकि ये सारी फील्ड हैं उसमें, ठीक है। अब मैं बताती हूँ आपको करना क्या है जिससे आपका लाइफ अच्छा हो सके। देखो, सबसे पहले अपनी स्किल आइडेंटिफाई करो। कैसे करोगे? जैसे मान लो सबके अंदर कोई ना कोई हुनर होता है, कोई ना कोई हुनर होता है। मैं आपको पहचानना बताती हूँ कैसे आपको अपने हुनर को पहचानना और उसमें क्या स्कोप है बताती हूँ। जैसे मान लो अगर आप ड्राइंग में अच्छे हो, ड्राइंग मतलब आप बचपन से कर रहे हो, थोड़े बहुत भी अच्छे हो, मैं नहीं कह रही हूँ कि आप बहुत ज़्यादा अच्छे हो ड्राइंग में, अगर थोड़ी बहुत भी ड्राइंग में अच्छे हो, ठीक ठाक बना लेते हो और आपको अच्छा लगता है ड्राइंग बनाना और आप सोचते हो काश इसमें कोई कैरियर स्कोप हो पाता, तो मैं आपको बताती हूँ career scope. B F A, bachelor in fine arts, ये एक ऐसा कोर्स है ना जिससे आप अच्छे लेवल के आर्टिस्ट बन सकते हो। बहुत सारा इसमें स्कोप है बच्चों, एक एक पेंटिंग आपकी लाखों तक बिकेगी, ठीक है। अगर आप ये कोर्स कर लेते हो, बी एफ ए के बाद एम एफ ए भी होता है, master in fine arts. Arts की फील्ड में अगर आप जाते हो ना तो आपकी लाइफ एकदम खुशहाल भी रहती है। आपको लगता है कि आपने आर्ट्स आपका अच्छा था और आप उसी फील्ड में गए, ठीक है। दो तीन साल की पढ़ाई होगी, चार साल की, चार साल का बी एफ ए होता है। चार साल का कोर्स करने के बाद आप सोचोगे जॉब लगेगी, जॉब की मैं बताती हूँ, इवेंट्स होते हैं, जैसे आप अपना ग्रुप बनाओगे, ठीक है। मान लो आप कहीं कोर्स कर रहे हो तो अपने दोस्त तो बनाते हो ना, तो वैसे बी एफ ए का जब कोर्स करोगे तो अपना ग्रुप बनाओगे, तीन चार लोग दोस्त लोग एक साथ ग्रुप बनाओगे और आप लोग किसी भी कंपनी का इवेंट ले सकते हो। जैसे मान लो अपने कॉलेज का ही, आप मान लो किसी अच्छे कॉलेज में पढ़ रहे हो, मैं कानपुर यूनिवर्सिटी में पढ़ती हूँ तो मैं उस हिसाब से बताती हूँ, वहाँ पे बी एफ ए का कोर्स है, ठीक है। तो वहाँ क्या करते हैं लोग, अपना ग्रुप बना के रखे हैं और जो ग्रुप अच्छा काम करता है, अपना ड्राइंग का प्रेजेंटेशन अच्छे से करता है, सजावट अच्छे से करता है चीज़ों की, ज़रूरी नहीं है पेंटिंग ही, अगर आप मूर्तियाँ अच्छे से बना सकते हो या सजावट अच्छे से कर सकते हो चीज़ों की, तो वो लोग क्या करते हैं उसका कॉन्ट्रैक्ट लेते हैं। कॉलेज में कोई भी इवेंट होता है, कुछ भी होता है कॉलेज में, तो उन लोग को कॉन्ट्रैक्ट अलग-अलग ग्रुप को दिया जाता है कि तुम यहाँ की चीज़ें सजा दो, यहाँ का ड्राइंग से या कोई भी आर्ट मटेरियल से यहाँ की चीज़ें सजाओ ताकि ये अच्छा लगे। स्टेज है जहाँ पे परफॉर्मेंस होने वाली है, उस स्टेज को आप लोग सजा दो, तो उसके उन्हें पैसे मिलते हैं, अच्छे खासे पैसे मिलते हैं बच्चों। और ये कोर्स करने के दौरान भी मिलते हैं। आप बीएफए का कोर्स कर रहे हो उस दौरान भी आप किसी अच्छी यूनिवर्सिटी से करना, ऐसे वैसे ऐरे गहरे से मत करना कि खाली डिग्री ले रहे हो, नहीं, अच्छी यूनिवर्सिटी से करो ताकि वहाँ से आपको आ, काम सीखने को मिले और आपको जानने के मिले कि आगे क्या हो सकता है।
कोई भी कहीं भी चले जाओ, इवेंट कुछ भी ना कुछ होता रहता है। मान लो कोई नेता ही है, भाषण देने आ रहा है, तो उसके आसपास का सेटअप होता है। सेटअप कौन करता है? सेटअप बीएफए वाले करते हैं। कोई मान लो आर्ट की गैलरी है, ठीक है, जैसे आर्ट की गैलरी लगाई जाती है, इंडिया लेवल पे होता है, बहुत सारे आर्ट गैलरी लगते हैं, लखनऊ में लगता है, कानपुर में लगता है, जितने अच्छे अच्छे सिटी हैं वहाँ पे आर्ट गैलरी लगती है, वहाँ आप अपना आर्ट रख सकते हो, लोग खरीदते हैं उसे, उससे आपको पैसे मिलते हैं। ये चीज़ आप बीएफए कोर्स के दौरान भी कर सकते हो, उसके बाद भी कर सकते हो। मैं नहीं कहती इसमें कोई परमानेंट जॉब है, लेकिन अगर आप किसी ऑर्गेनाइजेशन से जुड़ जाते हो और वहाँ से काम करते हो तो आपकी जॉब परमानेंट भी हो जाती है। और इसमें परमानेंट से अच्छा होता है कि आप खुद का करो, खुद की अपनी टीम बनाओ और आप लोग आर्ट्स का प्रेजेंटेशन करो, और साथ में आप यूट्यूब चैनल भी बना सकते हो। यूट्यूब चैनल पे जब आप आर्ट बना रहे हो उसके वीडियो रिकॉर्ड करो, डालो, आपको आर्ट वीडियो डालने के भी पैसे मिलेंगे, आर्ट बेचने के भी पैसे मिलेंगे, तो पैसे ही पैसे होते हैं इसमें। बस आपको पता होना चाहिए काम कैसे करना है, और पता कैसे चलेगा जब आप बीएफए करोगे, बैचलर इन फाइन आर्ट्स। इसमें आपको पढ़ाई नहीं करनी होती है, सिर्फ अपने ड्राइंग पे फोकस करना होता है, कितना अच्छा आप अपना ड्राइंग बनाना सीख लो, ठीक है। अब वो ड्राइंग किसी भी क्षेत्र में हो सकता है, पेंटिंग हो सकती है, स्केचिंग हो सकती है, ह्यूमन का आर्ट हो सकता है, किसी पशु पक्षी का आर्ट हो सकता है, सजावट हो सकती है, मूर्ति बनाना हो सकता है, जो पसंद है वो कर सकते हो आर्ट के फील्ड में, ठीक है। तो इसमें आपको कोई पढ़ाई नहीं करनी है, फिर भी अच्छा खासा कैरियर स्कोप है। ओके, सेकंड बात करते हैं, जो बच्चे ऐसे हैं जिनकी बोलने की स्किल अच्छी है, बोलते अच्छा है। बहुत लोग ऐसे होते हैं ना, दोस्तों के बीच में एक होता है कि जो बहुत बोलता है, अगर आप वो वाले हो, ठीक है, दोस्तों के बीच में आप बहुत बोलते हो, आपको बोलने में कहीं शर्म नहीं आती है, हिचकिचाहट नहीं होती, आप बोल डालते हो जो आपको बोलना होता है, तो ऐसे केस में आप बैचलर इन जर्नलिज्म कर सकते हो। इसके कह, इसे कहते हैं B J M C, bachelor in journalism and mass communication. इस कोर्स को करने के बाद आप किसी भी कंपनी में, किसी भी न्यूज़ कंपनी में या किसी भी जगह पे आप वक्ता की तरह काम कर सकते हो, स्पीकर की तरह काम कर सकते हो। इनफैक्ट लोकसभा में, राज्यसभा में स्पीकर का लोग काम करते हैं, खाली उनको बोलना होता है, देख के बोलना होता है, बात खत्म, ठीक है, देख के बोलना होता है। तो ये कौन नहीं कर सकता, इसमें पढ़ने की कोई खास ज़रूरत नहीं है। हाँ, ये हो सकता है कि आपको इसमें इंग्लिश सीखनी पड़े या कोई लैंग्वेज सीखनी पड़े, जिसके आप वक्ता बनने जा रहे हो वो लैंग्वेज आपको सीखनी पड़े, ये एक चीज़ हो सकती है। बाकी आपको कुछ खास पढ़ाई की ज़रूरत नहीं होती है इसमें, ठीक है। ये ऐसा कोर्स है जिसमें बहुत ज़्यादा पढ़ाई आपको नहीं लगेगी, फिर भी आप अच्छा काम कर सकते हो। लोग इसमें भी पढ़ते हैं, मैं नहीं कह रही बिल्कुल नहीं पढ़ते हैं, लेकिन इसमें अगर आप कम भी पढ़ोगे ना तब भी आपका अच्छा जॉब कर सकते हो। बस आपकी बोलने की स्किल अच्छी होनी चाहिए, बोलना आपको बढ़िया से आता है। अपने मान लो कहीं ऐसा नहीं होता है कि महफिल में अगर आपको बोलना हो तो आप बोलने में हेजिटेट हो रहे हो, अगर बोल पा रहे हो सही से तो इस कोर्स को करो, बेस्ट रहेगा आपके लिए, और पढ़ाई की कोई खास ज़रूरत नहीं है, ठीक है। बस ये कोर्स आपको, कोर्स मैं इसलिए बता रही हूँ क्यों, क्योंकि बच्चों जब आप किसी कंपनी में जॉब के लिए जाते हो ना तो आपका कोर्स देखा जाता है आपने क्या किया, इसलिए आपको ये कोर्स तो करने पड़ेंगे, लेकिन इस कोर्स में बहुत ज़्यादा पढ़ाई और इसके आगे बहुत ज़्यादा पढ़ाई ऐसा आपको नहीं देखने को मिलेगा, जो भी मैं कोर्स आज बताऊंगी, ठीक है। तो दो चीज़ बता दिया, आर्ट्स के लिए और बोलने वालों के लिए।
नेक्स्ट बात आती है ऐसे बच्चों की जो कंप्यूटर पे काम करना बहुत चाहते हैं। पढ़ने में मन नहीं लगता लेकिन कंप्यूटर पे, फ़ोन पे चलाने में बड़ा मज़ा आता है। ऐसे कम लोग होते हैं बच्चों क्योंकि कंप्यूटर फ़ोन चलाने में बड़ा मज़ा आ रहा है, खिटर-खिटर दिन भर लगे हुए हैं, गेम खेल रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। तो इसको आप सही डायरेक्शन में कैसे यूज़ कर सकते हो? आप एनिमेशन सीख सकते हो। एनिमेशन का भी कोर्स होता है। एनिमेशन आप यूट्यूब से भी सीखो, ठीक है, साथ साथ में कोर्स भी करो। बैचलर इन एनिमेशन बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ करा रही हैं आजकल, बैचलर इन एनिमेशन, और इसकी बहुत डिमांड है बच्चों, बहुत ज़्यादा डिमांड है प्रेजेंट टाइम में, और आने वाले समय में भी बहुत डिमांड होने वाली है। कंप्यूटर पे स्किल अपनी गेन करना चाहते हो तो सबसे पहले एनिमेशन सीखो। एनिमेशन सीखो, पोस्टर डिज़ाइनिंग जिसे ग्राफिक डिज़ाइनिंग कहते हैं। कुछ भी आजकल देख लो, जितना भी आप अपना फ़ोन स्क्रॉल कर रहे हो, मैं खुद, मैं अपनी बात बता दूं, आप थंबनेल देख करके यहाँ पे आए होगे। मैंने इस वीडियो के पहले एक पोस्टर सा लगाया होगा, उसको थंबनेल कहते हैं। उसमें मैंने लिखा था कि पढ़ाई में अच्छे नहीं हो तो ये करो, तभी आप देख के इस वीडियो पे आए हो। तो वो बनाया किसने? वो किसी, वो कोई ग्राफिक आर्टिस्ट बनाता है। फिलहाल मेरे पास इतने पैसे नहीं है कि मैं ग्राफिक आर्टिस्ट को हायर करूं, लेकिन अच्छे-अच्छे जो यूट्यूबर्स हैं वो ग्राफिक आर्टिस्ट को हायर करते हैं और अच्छे खासे पैसे देते हैं। और ग्राफिक आर्टिस्ट सिर्फ एक यूट्यूबर पे बेस नहीं होता है, वो एक साथ कई लोगों का बना सकता है। तो अगर कोई एक यूट्यूबर उसे महीने का बीस हज़ार दे रहा है और वो चार यूट्यूबर को पकड़ के रखा है, तो बीस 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 अस्सी हज़ार उसका महीना हो गया, ठीक है। ऐसे आपको काम करना होता है। और एनिमेशन में आप अपना खुद का चैनल भी बना सकते हो। आपने एमजेओ का नाम सुना होगा, मेक जोक ऑफ, बहुत अच्छा चैनल है जो कि कॉमेडी है, और उसमें क्या करते हैं वो लोग, खाली एनिमेशन उसने बहुत अच्छा कर रखा है। सौरभ शुक्ला ने एनिमेशन इतना अच्छा कर रखा है, करोड़ों में वो कमा रहा है, ठीक है। सौरभ शुक्ला करोड़ों में कमा रहा है, क्यों? क्योंकि उसे एनिमेशन आती है और थोड़ा बहुत बोलना उसे आता है, वॉइस मॉड्यूलेट करना, स्टोरी बनाना। इस उसने कोई पढ़ाई की इसके लिए? नहीं, उसने एनिमेशन सीखा, ठीक है। तो एनिमेशन का भी बहुत अच्छा रोल है। मैं आपको ऐसे ऐसे ही कोर्स बता रही हूँ जहाँ आपको पढ़ाई करने की ज़रूरत नहीं है। आप कंप्यूटर पे काम करते हो, एनिमेशन, ग्राफिक डिज़ाइनिंग, ये सब चीज़ें आप कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, अगर आपको घूमना बहुत पसंद है, मन करता है कहाँ कहाँ मैं घूम लूँ, और ड्रेस वगैरह पहनना आपको बहुत अच्छे से पसंद है, पर आपके पास उसके लिए पैसे नहीं है। बहुत लोग ऐसे होते हैं जिन्हें घूमना बहुत पसंद है, ठीक है। तो आप ऐसे केस में बैचलर इन टूरिज्म कर सकते हो। आप अपने घूमने के साथ दूसरों को घुमाओ और उसके पैसे अर्न करो, खुद भी घूमोगे और पैसे भी आपको मिलते रहेंगे। अच्छी अच्छी जगहों पे, जैसे मान लो टूरिस्ट आते हैं, जैसे मान लो ताजमहल की बात करूँ, तो ताजमहल देखने के लिए बहुत लोग विदेशों से भी आते हैं। तो आप टूरिस्ट गाइड बन जाओ। बहुत लोग ऑनलाइन बुकिंग करते हैं टूरिस्ट गाइड की, ताकि वो टूरिस्ट गाइड बताता है कि अच्छा देखो यहाँ ये चीज़ है, ये चीज़ ऐसे बनी थी, ये चीज़ इसने बनाई थी, उसकी हिस्ट्री बताते हैं लोग, ये कैसे बना था, इसकी क्या खास बात है, और लोग उसको सुनना चाहते हैं।
ठीक है? तो आप वो टूरिस्ट गाइड बन सकते हो। टूरिस्ट गाइड के लिए भी कोर्स होता है बैचलर इन टूरिज्म। इसमें अगर आप एडिशनली दो चार लैंग्वेज भी सीख लेते हो ना, इसमें बस आपको लैंग्वेज बातचीत करना आना चाहिए। मान लो अंग्रेज आ रहे हैं तो इंग्लिश में बात करना आए, फ्रेंच आ रहे हैं तो फ्रेंच में बात करना आए। आप कोई एक दो लैंग्वेज सीख लेते हो ना तो आपको बहुत अच्छा कैरियर इसमें बनता है। और इसके लिए कंपनी भी होती है। बैचलर इन टूरिज्म करने के बाद आप किसी कंपनी में परमानेंट जॉब भी कर सकते हो। आप आराम से जॉब करो, घूमो, खाओ, पियो, कोई दिक्कत नहीं है। बस आपको लोगों को बताना होगा कि ये जगह ऐसी है, उनको घुमाना होगा और साथ में अपने भी घूमना होगा। सो एक बहुत अच्छा कोर्स है, घूमने के साथ साथ आपको पैसे मिलेंगे। और इसके साथ आप अपनी खुद की व्लॉगिंग भी कर सकते हो, यूट्यूब से भी पैसे कमा सकते हो इस क्षेत्र में। लोग सोचते हैं कि हम यूट्यूबर बन रहे हैं तो हम पैसे कैसे कमाएं, हमारे पास शुरुआत में पैसे ही नहीं है घूमने खाने के लिए। तो आप टूरिज्म का कोर्स करके घूम घूम सकते हो और घूमने के साथ साथ पैसे भी कमा सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं अम, या एक बीसीए कोर्स है, bachelor in computer applications. Computer applications वाले कोर्स क्या होते हैं, ये तो थोड़ा सा टफ पड़ता है, लेकिन इसका इजी वर्जन बताती हूँ। इजी में वे में आप क्या कर सकते हो, देखो आप क्या कर सकते हो, कोई भी शॉप ओपन कर सकते हो अपने आसपास। आप देखते होगे बहुत सारे ऐसे शॉप हैं जहाँ एप्लीकेशन फॉर्म भरे जाते हैं। एक एक एप्लीकेशन फॉर्म भरने के पचास पचास सौ सौ रुपये वो लेते हैं, है ना। आप अपने आसपास आपने कोई फॉर्म भरा होगा अगर, तो आपको मालूम होगा, आप रिजल्ट दिखवाने जाते हो, फॉर्म भरवाने जाते हो, कुछ भी करने जाते हो, तो लोग क्या करें, शॉप खोल के बैठे हैं, बस रिजल्ट देख रहे हैं, उसे उसे उस आपको बता दे रहे हैं, उसका पैसे कमा रहे हैं। उनकी भी इनकम बहुत होती है, उनको कुछ खास काम नहीं करना। लोग ढूंढते हुए आते हैं कि कहाँ ऐसी शॉप है जहाँ से फॉर्म भरवा सकें, कहाँ ऐसी शॉप है जहाँ से ये काम कर सकें। तो आप कंप्यूटर के थोड़े से एक्सपर्ट बन जाओ कि कैसे कौन सा फॉर्म ढूंढना है, कैसे कौन सा फॉर्म भरना है, तो आराम से कोई भी शॉप खोलोगे ना, बढ़िया चलती है, बढ़िया चलती है, ठीक है। तो आप बैचलर इन कंप्यूटर एप्लीकेशंस करो, उसमें नहीं भी अच्छा कर पा रहे हो पर एक आपके पास डिग्री रहेगी तो अच्छा रहेगा, ठीक है। अदरवाइज आप अपना खुद का शॉप खोल के ये काम कर सकते हो, बढ़िया इनकम जनरेट कर सकते हो, कोई खास पढ़ाई लिखाई की ज़रूरत नहीं है, समझ गए। हाँ, इन सब कोर्स को करने के लिए कुछ कोर्स ऐसे हैं जिनके लिए आपको इंग्लिश थोड़ी बहुत आना चाहिए। जैसे एप्लीकेशन फॉर्म भर रहे हो तो आपको इतना समझ में आना चाहिए कि नेम लिखा है तो यहाँ नेम भरना है, यहाँ ये चीज़ लिखा है तो यहाँ ये भरना है, इतनी इंग्लिश आपको आनी चाहिए। बोलना आता है नहीं आता है कोई मतलब नहीं है, इंग्लिश आपको पढ़ना थोड़ा बहुत आना चाहिए, थोड़ा बहुत समझना आना चाहिए, आपका काम गुजर जाएगा। और आप इन सभी कोर्सेज से, जितने भी मैंने कोर्स गिनवाए, उन सभी से लाखों से ऊपर तक की इनकम कर सकते हो, ठीक है। ये सारे कोर्स आपके लिए बने हैं। और भी आप अपनी स्किल को पहचान सकते हो। मान लो आप स्पोर्ट्स में अच्छे हो, स्पोर्ट्स की भी बात कर लेते हैं। मान लो आप स्पोर्ट्स में अच्छे हो, आपको दौड़ना, भागना, क्रिकेट खेलना या कुछ भी आपको अच्छा आता है, तो आप स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी ज्वाइन कर सकते हो। कोई भी यूनिवर्सिटी, उसमें अच्छी यूनिवर्सिटी अगर है तो उसमें स्पोर्ट्स होते हैं, ठीक है। स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी आप ज्वाइन कर सकते हो।
बैचलर इन इसको क्या कहते हैं, मैं आपको स्क्रीन पे लिख दूँगी, मैं थोड़ा सा भूल रही हूँ। स्पोर्ट्स के लिए भी होता है, बैचलर इन फिजियोलॉजी ऐसे करके कुछ होता है, I am sorry मैं थोड़ा सा भूल रही हूँ, मैं आपको स्क्रीन पे लिख के दिखा दूँगी, ठीक है। तो इस कोर्स को करने के साथ साथ आपको कुछ इसमें पढ़ना नहीं होता है, हल्का फुल्का एग्जाम होता है कि स्पोर्ट्स बॉडी मसल्स क्या होती हैं, बस इतना ही। हल्का फुल्का उसमें आप पढ़ाई करते हो और ज़्यादा से ज़्यादा खेलते हो। खेलने की आपको ट्रेनिंग दी जाती है कि ऐसे ऐसे खेलो, फिर आपको नेशनल लेवल पे भेजा जाता है कि यहाँ खेलो, यहाँ अपना तजुर्बा दिखाओ। आप कोई भी गेम खेल सकते हो, आप स्विमिंग कर सकते हो, आप रनिंग कर सकते हो, आप क्रिकेट खेल सकते हो, आप वॉलीबॉल खेल सकते हो, या फिर आपको खेलना नहीं भी आता है तब भी आपका रुचि है कि काश हम खेलते, अपनी बॉडी शॉडी बनाते, अपने आप को मेंटेन रखते और खेलते, खेल में आगे जाते, ओलंपिक्स में जाते, तो आप अच्छी यूनिवर्सिटी में जाओ, किसी भी यूनिवर्सिटी में जाओ, उसमें आप जाके एडमिशन लो। एडमिशन लेने के बाद वहाँ के ट्रेनर खुद आपको सिखाएंगे कि ऐसे ऐसे खेलना होता है, ऐसे ऐसे ये ये चीज़ें होती हैं, ठीक है। वो जा कर के फिर आप नेशनल लेवल पे खेल सकते हो, स्टेट लेवल पे खेल सकते हो, ओलंपिक्स में जा सकते हो अगर अच्छा खेलोगे तो, ठीक है। बच्चों एक चीज़ आपके लिए ज़रूरी है, पढ़ाई ज़रूरी नहीं है। पढ़ाई से कभी कोई मतलब मैं ये नहीं कहती कि सिर्फ पढ़ोगे तभी आगे बढ़ोगे, नो, सिर्फ पढ़ोगे तभी आगे बढ़ोगे ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन मेहनत करोगे तो आगे बढ़ोगे। मेहनत आपको करनी पड़ेगी चाहे जिस क्षेत्र में हो। आप ड्राइंग बनाते हो, ड्राइंग मेहनत से बनानी पड़ेगी, लगातार आपको बनानी पड़ेगी, ऐसा नहीं आज बनाए कल नहीं बनाए, नो, ठीक है। कोई भी काम करो मेहनत से अगर करोगे ना तो कुछ भी कर सकते हो। पढ़ाई ज़रूरी नहीं है बच्चों। मैं मुझे बड़ा दुख होता है कि जो नहीं पढ़ता है ना उसको बड़ा कोसा जाता है, मुझे बहुत दुख है इस बात का, इसलिए मैंने ये वीडियो आप लोग के लिए बनाई और जितने स्कोप हो सकते थे मैंने आपको बताए। और अगर कोई आपसे कहे कि आप आर्ट्स क्यों कर रहे हो तो उनको गिनवा देना कि इससे हम यूपीएससी कर सकते हैं, इससे हम बीसीए कर सकते हैं, इससे हम एलएलबी कर सकते हैं, इतने सारे स्कोप तो हैं, गवर्नमेंट जॉब भी कर सकते हैं। और साथ साथ में आप अपनी इन स्किल्स पे काम करना, जो स्किल्स मैंने बताई ना, साथ साथ उस स्किल पे काम करना। 10th के बाद आप अभी 12th में आर्ट्स कर रहे हो तो 12th में थोड़ा बहुत पढ़ लेना कि 12th में अच्छे खासे परसेंटेज आ जाए तुम्हारे, पचास परसेंट से ऊपर आ जाए तुम्हारे, 12th में इतना पढ़ लेना। और साथ साथ आगे डिसाइड कर लो तुम्हें क्या करना है। ड्राइंग अच्छी है तो बीएफए में जाना है तो ड्राइंग पे काम करना है अपने, ठीक है। दूसरा, अगर आपकी बोलने वाली स्किल अच्छी है तो आसपास में खूब समेटो लोगों को, बातचीत करना सीखो, ठीक है। फिर आप जर्नलिज्म का कोर्स ज्वाइन कर लेना। गेम अच्छा है आपका तो खूब गेम खेलो, ठीक है। 12th बस पास आउट कर लो अच्छे से और खूब गेम खेलो, फिर जा करके बैचलर इन जर्नलिज्म ज्वाइन कर लेना। सॉरी, बैचलर स्पोर्ट्स वाला जो मैंने लिख के अभी बताया वो वाला ज्वाइन कर लेना, मैं क्योंकि उसका नाम बोल रही हूँ तो मैंने लिख के ही बता रहा है। नेक्स्ट, अगर आप कंप्यूटर के स्किल्स में अच्छे हो तो खूब कंप्यूटर चलाओ अपना, बस अपनी आंखों का ध्यान रखना, खूब कंप्यूटर वगैरह चलाओ, एनिमेशन सीखो, ग्राफिक डिजाइनिंग सीखो, यूट्यूब पे सब कुछ अवेलेबल है, आराम से सीख सकते हो। नेक्स्ट, अगर आप एक और चीज़ मैंने बताई थी, हाँ, अगर आप एप्लीकेशन फॉर्म वगैरह भरते हो, ये सब जानते हो तो हर एग्ज़ाम के बारे में नॉलेज निकालो। जैसे मैं निकाल रही हूँ ना, हर एग्ज़ाम के बारे में आपको बताती हूँ, ऐसे करो, ऐसे करो, ऐसे करो, तो उस चीज़ के बारे में नॉलेज गेन करो, बच्चों को बताओ, ठीक है। और ख़ुद भी अपनी शॉप खोल के आप फॉर्म वगैरह भरना, भर सकते हो, उसके अच्छे खासे पैसे कमा सकते हो, ये सबसे ईजी काम है, ठीक है। तो ये सारे काम आप कर सकते हो बच्चों, और इसमें लाखों की इनकम है, कोई कंपटीशन नहीं, ज़ीरो कंपटीशन। आप खुद सोचो ना, ड्राइंग का क्या कंपटीशन है? क्या ड्राइंग किसी की प्रतियोगिता होती है कि दो ड्राइंग में से कौन सी ड्राइंग ज़्यादा अच्छी होती है? मतलब ऐसा नहीं है कि आपको वहाँ बहुत ज़्यादा पिछाड़ा जाएगा, आप अपनी ड्राइंग अच्छी बना रहे हो, बढ़िया आप पैसा कमाओगे। ऐसा नहीं आपको कोई एग्ज़ाम निकालना पड़ेगा तब जाके आप ड्राइंग अच्छी कहलाओगे, ऐसी कोई बात नहीं है, ठीक है। ये सब जगह आपको कंपटीशन कम मिलेगा, पढ़ाई कम मिलेगी, फिर भी कैरियर स्कोप अच्छा है, ठीक है। तो जितना हो सका मैंने आप लोग की मदद करने की कोशिश की। आपको कहीं फील करने की ज़रूरत नहीं है कि आप किसी से कम हो, कहीं फील करने की आपको ज़रूरत नहीं है। बस आप मेहनत करो, किसी एक क्षेत्र में अच्छे से मेहनत करो। आप अपनी स्किल जो भी मैंने बताया उसमें से पहचानो आप क्या कर सकते हो। और अगर आपके अंदर कोई और स्किल है, हाँ सिंगिंग की स्किल है तो सिंगिंग के स्कूल्स भी आप ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ से आगे बढ़ सकते हो। आपके अंदर जो भी स्किल्स है बच्चों, आप मुझे बताना, ठीक है, कि मेरे अंदर ये स्किल है तो इससे रिलेटेड मैं क्या करूँ। मैं 10th में हूँ, 12th में हूँ और मेरे अंदर ये स्किल है, तो मैं इससे रिलेटेड क्या करूँ जिससे मैं आगे बढ़ पाऊँ। तो मैं डेफिनेटली आपको रिप्लाई करने की पूरी पूरी कोशिश करूँगी और आपके लिए आपको अच्छा से अच्छा सजेशन दूँगी, ठीक है। I hope this video was helpful for you. कोई दिक्कत कोई परेशानी होगी ज़रूर बताना बच्चों, मैं हमेशा आप लोग के साथ हूँ, ठीक है। Bye, take care.